हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैंने बनाया है ये doormat. ये मैंने बहुत ही आसान तरीके से बनाया है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। देखिए, ये मैंने साड़ियों में से बनाया है, जो पुरानी साड़ी हो जाती है उसमें से बनाया है। मैंने इसमें दो साड़ियों का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास कोई और भी कपड़े हैं तो आप उनका भी इसमें इस्तेमाल कर सकती हैं। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट करें। तो चलो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये मेरी साड़ी थी और इसमें से मैंने एक एक इंची की ये पट्टियाँ कट की हैं। देखो, दोनों में से एक जैसी एक एक इंची की पट्टियाँ कट करेंगे। दो साड़ी हो आपके पास तो दो गोले बना लें, और अगर साड़ी नहीं है आपके पास, दुपट्टे हैं या साड़ी के जो ब्लाउज आते हैं उन्हें हम नहीं सिलवाते हैं, तो अगर वो ब्लाउज पीस हो, कुछ भी हो आपके पास, आप इसमें से मेरे जैसा doormat बना के तैयार कर लेंगी। देखिए, इसमें ज़्यादा कोई टाइम भी नहीं लगता और घर पे बैठे बैठे बोर हो जाते हैं, तो इस तरीके से हम अपने doormat को बनाते रहते हैं। इसके लिए हमें फंदे भी डालना नहीं आवश्यक है। मैं बिना फंदों का आपको doormat बनाना बताऊंगी, क्योंकि अक्सर करके बुन लेते तो हैं मगर फंदा डालना नहीं आता है। तो इस तरीके से हम फंदा डाल बस खाली नोट लगाएंगे। देखो, ये मैंने नोट लगा ली है। हम दो नोट लगाएंगे बस, और ये समझिए एक फंदा हमारा डर गया है इसमें। अब इसी से ही अपनी बुनाई शुरू करेंगे। देखो, इस तरीके से मैंने नोट में अपनी सिलाई को डाल लिया है। अब इस तरीके से सिलाई के ऊपर से देखो, ऊपर से इस पट्टी को निकालेंगे और बना लेंगे। देखो, एक फंदा, एक फंदे के ये दो फंदे हो गए हैं। अब ऐसे ही क्या करेंगे, फिर दोबारा से इधर की साइड से बुनेंगे, तो फिर जैसे हमने ली थी वैसे ही लेंगे सिलाई के ऊपर से, और ये दो फंदों के तीन फंदे हो गए। देखो, इसमें मैंने कोई फंदे नहीं डाले हैं। फिर ऐसे ही लगाएंगे। देखो, बस अपने जो पट्टी चल रही है उसे हम सिलाई के ऊपर से निकालेंगे और इस तरीके से एक फंदा बढ़ा लेंगे। देखो, ये मैंने पांच फंदे बढ़ा लिए।
अगर आप जितना बड़ा doormat बनाना चाहती हैं उतने फंदे इसी तरीके से बढ़ा लें। देखो ये मैंने एक फंदे के पांच फंदे कर लिए। ऐसे ही हमारी जितना बड़ा आप बनाना चाहती हैं उतने ही फंदे बढ़ा लें। मैं दो बार बोल दी क्योंकि आपकी अच्छे से समझ में आ जाए। तो अब क्या करेंगे, इसी तरीके से हम पच्चीस फंदे या तीस फंदे बढ़ा लेते हैं। तो पहले फंदे बढ़ा लेते हैं इसी तरीके से, उसके बाद में मैं आपको फिर दिखाऊंगी। तो देखिए मैंने ये तीस फंदों का डिब्बा बना लिया है, तिकोना डिब्बा। अब क्या करेंगे, अब इसे हम उतार देंगे। जैसे मैंने आपको बताया था इस तरीके से वैसे ही फंदा बढ़ाने हैं। अब देखिए मैंने डबल फंदे किए हैं, अब इसे घटाते जाएंगे। देखिए सभी फंदों को इसी तरीके से, देखो इसी तरीके से उतारेंगे सभी फंदों को। तो पहले इन्हें उतार लेते हैं। तो देखिए सभी फंदों को हम इस तरीके से उतार लेंगे और इस धागे को थोड़ा बड़ा करेंगे इस फंदे को, और इसमें इसे निकाल कर जो पट्टी हम की बुनाई चला रहे थे उस वाली पट्टी को हम ऐसे निकाल देंगे और खींच देंगे, ताकि हमारी ये नोट लग जाएगी तो कोई फंदा नहीं निकलेगा। तो ये हमारा तिकोना डिब्बा बनके तैयार है। ऐसे ही हमें चार डिब्बे बनाने हैं, यानी एक कलर के और चार डिब्बे बनाने हैं एक कलर के, यानी टोटल डिब्बे आठ डिब्बे हम बना लेते हैं। उसके बाद में उसमें आपको फिर दिखाती हूँ। तो देखिए ये मैंने चार एक कलर के डिब्बे बनाए हैं तिकोने और चार एक कलर के डिब्बे बनाए हैं तिकोने। देखो तो अब इसी का हम doormat बनाएंगे। देखिए कितना अच्छा सुंदर सा ये doormat बनके तैयार होगा। देखिए अब इसकी सिलाई करनी है हमें। मैं आपको सिलाई करके दिखाती हूँ। पहले हम इन्हें उल्टा रखेंगे इस तरीके से, सभी को उल्टा रखेंगे। देखिए मैंने इन्हें उल्टा भी रख लिया है। अब इसकी सिलाई करेंगे। मैंने ये बड़ी सुई ली है और ये चालर धागा कर लिया है इसमें, और ये नोट भी लगा ली है। अब मैं आप इसको सिल के दिखाती हूँ आपको। तो पहले हम इसकी सभी कलियों की सिलाई कर लेते हैं, उसके बाद में मैं आपको फिर बताती हूँ।
तो देखिए ये मैंने पूरा doormat की सिलाई कर ली है, यानी पूरी पूरा doormat अच्छी तरह से सिल गया है। अब इसे हम धागे को, मैंने इसमें नोट लगा दी है और धागे को भी कट कर देती हूँ। तो ये doormat मेरा अच्छी तरह से बनके तैयार है। देखो कितना सुंदर सा प्यारा सा लग रहा है। तो ये doormat बनके तैयार है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट करें। तो अगली वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।